हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग प्रश्नावली फाइव आई पे हैं और क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सिक्स। क्या कह रहा है, यदि p square equal to a square cos square theta plus b square sine square theta, तो सिद्ध कीजिए कि d square p by d theta square plus p equal to में a square b square by p cube. ये हमें प्रूव करना है। चलिए देखते हैं। हमारे पास यहाँ दिया है p square equal to a square cos square theta plus b square sine square theta. तो हमें क्या करना होगा, यहाँ थीटा के रेस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे ना, दो बार डिफ्रेंशिएट करना होगा। चलिए पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं, प्रथम कोटि का अवकलन निकालते हैं विथ रेस्पेक्ट टू थीटा। क्या हो जाएगा यहाँ पे, पी स्क्वायर का आपका हो जाएगा टू पी और पी का लिखेंगे d p by d theta equal to में ए स्क्वायर आपका कांस्टेंट है, कॉस स्क्वायर थीटा का क्या होगा तो हो जाएगा टू कॉस थीटा और फिर कॉस थीटा का माइनस का sine theta plus b square constant है। अब यहाँ पर देखिए साइन स्क्वायर थीटा है तो टू साइन थीटा और साइन थीटा का हो जाएगा आपका कॉस थीटा, तो टू पी डी पी बटा में डी थीटा इक्वल टू यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा माइनस ए स्क्वायर और यहाँ two sine theta cos theta बचेगा तो ये फॉर्मूला हो जाता है आपका साइन टू थीटा का प्लस बी स्क्वायर, ये भी आपका फॉर्मूला हो जाएगा किसका, साइन टू थीटा का। तो टू पी इंटू में d p by d theta equal to में हम लोग लिख सकते हैं, यहाँ से देखिए साइन टू थीटा कॉमन करेंगे तो यहाँ प्लस का बी स्क्वायर है, यहाँ माइनस का ए स्क्वायर और यहाँ पर आपका साइन टू थीटा। चलिए अब इसे फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो लिखते हैं यहाँ पे कि again differentiating differentiating with respect to theta, तो टू कांस्टेंट है, यहाँ पर हमें u into we में डिफ्रेंशिएट करना होगा, तो p का d p by d theta into में d p by d theta ये ऐसे ही रहेगा, u into we में करेंगे तो इसको डिफ्रेंशिएट किए, इसको ऐसे रखे प्लस p को वैसे ही रखे और इसका डिफ्रेंशिएशन तो डी स्क्वायर पी बटा में आपका d theta square equal to में देखिए यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन होगा you into we पे, यहाँ पर देखिए ये तो कांस्टेंट है, ये तो कांस्टेंट है और यहाँ साइन का क्या डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा कॉस और टू थीटा का आपका टू आ जाएगा इंटू में, तो इस टू से इस टू को हटा देते हैं, झमेला क्या रखना है भाई। अब देखिए इसको हम लोग लिखते हैं, हमारे पास है p, यहाँ पर देखिए d square p by में d theta square plus यहाँ पर ये आ जाएगा आपका d p by d theta का होल स्क्वायर और इक्वल टू में b square minus a square into में आपका कॉस टू थीटा। अच्छा देखिए जो हमारा प्रूव करना है उसके अकॉर्डिंग अगर देखें, यहाँ पर देखो d square p by d theta square plus p है, है ना। तो एक काम करो, इसको लाने के लिए मैं क्या करता हूँ, पहले मैं इसमें मल्टीप्लाई कर देता हूँ p के स्क्वायर से। अब कहोगे कि सर पी स्क्वायर से क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो देखो पी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करने पे क्या होगा, लिखते हैं पी स्क्वायर से गुणा करने पर, गुना मैं पी स्क्वायर से इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इससे जब पी स्क्वायर से गुना करेंगे तो p d p by d theta का होल स्क्वायर हो जाएगा, और p d p by d theta का वैल्यू हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं ना, इसलिए मैं ऐसा यहाँ पर कर रहा हूँ, समझे ना। चलिए देखते हैं क्या होता है इसके बाद। तो यहाँ पर हो जाएगा p cube p cube d square p by में डी थीटा स्क्वायर प्लस में यहाँ p square d p by d theta का होल स्क्वायर इक्वल टू में p square into b square minus a square और इंटू में आपका कॉस टू थीटा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर यहाँ पर हम लोग अब इसको उधर लेके जाते हैं, तो हो जाएगा पी क्यूब इंटू में डी स्क्वायर पी बाई में d theta square equal to में हो जाएगा आपका p square b square minus a square into cos two theta minus का, अच्छा मैं इसे लिख सकता हूँ कि नहीं, p into d p by d theta का होल स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गया ना। ये होल स्क्वायर मैंने कर दिया, ये दोनों स्क्वायर में अलग अलग, तो ठीक है। अब इसके बाद देखिए मैं अब क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं p का पावर फोर जोड़ता हूँ। अब कहोगे कि सर p का पावर फोर क्यों जोड़े, p का पावर फोर जोड़ने पर देखिए जो हमें प्रूव करना था आपका, अभी मैंने दिखाया था, यही प्रूव करना था। तो अगर आप इसमें p का पावर फोर जोड़ोगे और p cube common लेके उधर डिवाइड में कर दोगे तो इधर वाला भी काम हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ये, तो इसलिए मैं p का पावर फोर यहाँ ऐड कर रहा हूँ, ये आ जाएगा ना। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, p cube into d square p by d theta square plus में p का पावर फोर। अब देखो यहाँ से p cube common कर लेंगे, p cube common कर लेंगे तो यहाँ पे p क्या बचेगा, d square p by d theta square plus p, यही बचेगा। और इधर हम लोग सिंप्लीफाई करके ला देंगे हम लोग ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो इधर से p cube जो कॉमन होगा उधर जाएगा डिवाइड में, तो ये प्रूफ नहीं हो जाएगा, इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। तो देखिए हमने क्या किया है, p का power four both side add किया है और यहाँ पर है p square b square minus a square cos two theta minus p into d p by d theta का होल स्क्वायर। अब देखिए मैं इनको इनके मानों को यहाँ पर रखूंगा, देखिए एल एच एस में कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, p cube d square p by में डी थीटा स्क्वायर प्लस में p का पावर फोर। अच्छा यहाँ पे आप चाहो तो p के स्क्वायर का स्क्वायर नहीं कर सकते हो, इसे p के स्क्वायर का स्क्वायर नहीं कर सकते हो, चलिए, और प्लस में P square B square minus A square, और यहाँ कॉस टू थीटा का जगह मैं क्या कर देता हूँ कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा, इसका फॉर्मूला होता है, और माइनस पी इंटू में d p by d theta का होल स्क्वायर। चलिए अब एक एक करके सबके मानों को रखेंगे। तो पी हम लोग एल एच एस में कुछ नहीं करना है, हमें ध्यान रखना है। एल एच एस में आप बस पी क्यूब कॉमन कर लो और इंतजार करो इधर ए स्क्वायर बी स्क्वायर आने का, ठीक है, समझे ना बात को। पी क्यूब कॉमन कर लो और इंतजार करो कि इधर ए स्क्वायर बी स्क्वायर आ जाएगा। पी स्क्वायर का वैल्यू हम लोग क्वेश्चन से ही ले सकते हैं, पी स्क्वायर का वैल्यू क्वेश्चन से A square B A square cos square theta plus B square sine square theta, ठीक है। यहाँ पे लिख सकते हैं A square cos square theta plus B square sine square theta का होल स्क्वायर, पी स्क्वायर का वैल्यू रख दिए। फिर यहाँ भी देखिए पी स्क्वायर का वैल्यू यहाँ भी रखते हैं, A square cos square theta plus B square sine square theta. अच्छा, और इसमें आप इंटू कर लो ना, इंटू कर लो, देखो क्या आता है, इंटू कर लो, ध्यान से रख ध्यान से रखना। यहाँ इंटू में मैं यहाँ जो इंटू में है उसको मैं इसमें इंटू करके यहाँ लिख रहा हूँ, थोड़ा सा स्पेस चाहिए। चलिए ये इंटू में है, इसके साथ ध्यान रखना क्या है, इसको इंटू करोगे तो क्या आएगा, B square cos square theta minus B square sine square theta minus A square cos square theta और आपका plus A square sine square theta, ठीक है। फिर है माइनस यहाँ P d P by d theta, तो P d P by d theta का वैल्यू हम लोग यहाँ से रख सकते हैं, कहाँ गया जी आपका, यहाँ पे देखो P d P by d theta का value B square minus A square by में टू साइन टू थीटा, यही ना हो जाएगा। चलिए यहाँ पे रखते हैं, हो जाएगा B square minus A square by two sine two theta का होल स्क्वायर, समझे ना। P d P by d theta का वैल्यू ये हो जाएगा, ये ना हो जाएगा। मैंने क्या किया, ऊपर जो हमारा पहले बार डिफ्रेंशिएट करके आया था यहीं से इस टू को उधर डिवाइड में भेज दिया, तो यही ना आ जाएगा आपका, समझ रहे हैं ना। तो चलिए अब आगे सिंप्लीफाई करते हैं इन सबको, इसको सिंप्लीफाई करके देखते हैं क्या आता है। एल एच एस में अब कुछ नहीं करना, एल एच एस ऐसे ही रहने दो। देखिए क्या होगा, यहाँ पे इसका स्क्वायर करना है ना, होल स्क्वायर है, तो यहाँ फॉर्मूला का हो गया A square plus A square plus B square plus two A B होता है ना फॉर्मूला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ए कॉस स्क्वायर थीटा का square plus B square sine square theta का स्क्वायर और plus two A square cos square theta और into B square sine square theta. चलिए अब इससे इन सब में मल्टीप्लाई करेंगे, ध्यान से देखिएगा। हम लोग A square cos square theta को लेते हैं और इन सबसे मल्टीप्लाई करते हैं, तो क्या आ जाएगा यहाँ A square B square cos का पावर फोर थीटा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब इससे इसमें करेंगे तो minus a square b square, ठीक है, sine square theta cos square theta, समझे, इसमें गुना हुआ तो। अब इसको इसमें गुना करेंगे तो माइनस ए का पावर फोर, ए का पावर फोर हो जाएगा, देख रहे हैं ना, ए का पावर फोर और कॉस का पावर फोर थीटा, कॉस का पावर फोर थीटा, समझे ना, कॉस का पावर फोर थीटा हो गया। अच्छा अब इसमें गुना करेंगे तो हो जाएगा प्लस ए का power four sine square theta into में कॉस स्क्वायर थीटा, ये इससे भी गुना करेंगे। अब इस b square sine square theta में इन सबसे गुना करेंगे, ध्यान से देखिएगा क्या आएगा, बी का पावर फोर, समझ रहे ना, यहाँ क्या हो जाएगा, बी का power four cos square sine square या sine square cos square, sine square theta cos square theta minus, इसमें अब इससे गुना करेंगे तो बी का पावर फोर, बी का पावर फोर और साइन का पावर फोर हो जाएगा, साइन का पावर फोर थीटा, समझ रहे हैं। अच्छा अब इसके बाद देखिए, अब अब यहाँ पर यहाँ गुना हो गया, इससे इस टर्म से गुना हो गया। अच्छा यहाँ प्लस माइनस माइनस, यहाँ गुना करेंगे तो a square b square sine square theta cos square theta, समझ रहे हैं ना बात को। इससे ये गुना हुआ तो a minus a square b square sine square theta cos square theta, इससे इससे करेंगे तो plus a square b square sine का पावर फोर थीटा। बात को समझे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या होगा, माइनस यहाँ है b square minus a square का स्क्वायर कर देते हैं, समझे ना, और नीचे दो का स्क्वायर कर देते हैं चार, सबका स्क्वायर करना होगा। इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका फॉर्मूला जानते हैं, two sine theta cos theta का होल स्क्वायर, समझे ना। आगे देखिए ध्यान से, ध्यान से देखना, बहुत ही जरूरी है ये क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए का पावर फोर कॉस का power four theta plus b का पावर फोर साइन का power four theta plus two a square b square sine square theta cos square theta, ये हुआ। आगे चलते हैं, plus a square b square cos का power four theta minus a square b square sine square theta cos square theta, ठीक है। अच्छा तो एक काम करो ना, यहाँ पर देखो ना, यहाँ पे एक बार ये है और एक बार यहाँ पे है, दो बार है, तो यहाँ पे मैं टू नहीं लगा दूँ, ये और ये मैंने जोड़ लिया, दोनों माइनस का तो ऐड कर लिया, समझ गए ना। फिर देखिए यहाँ पर माइनस ए का पावर फोर कॉस का power four theta plus a का power four sine square theta cos square theta, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे प्लस बी का power four sine square theta cos square theta, ठीक है। फिर माइनस बी का पावर फोर साइन का पावर फोर थीटा और फिर प्लस यहाँ है a square b square sine का पावर फोर थीटा। यहाँ पे देखिए अब क्या होगा आगे, यहाँ आप ध्यान दो, माइनस ऊपर मैं स्क्वायर कर दूंगा ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे, तो आ जाएगा यहाँ बी का पावर फोर प्लस ए का power four minus two b square a square, और नीचे आपका चार है, और यहाँ पे ये हो जाएगा आपका four sine square theta cos square theta. तो देखो ना, इस फोर से इस फोर को काट देंगे। अब देखिए ऊपर भी कुछ टर्म कटेंगे, यहाँ देखिए ए का पावर फोर कॉस का पावर फोर थीटा प्लस में और यहाँ माइनस में, ये बी का पावर फोर और साइन का पावर फोर थीटा यहाँ प्लस में और यहाँ पे माइनस में दिख रहा है, ये इससे कट जाएगा, कटेगा ना। चलिए अब इसके बाद देखते हैं, देखिए आगे अब इसके बाद क्या बचा है, यहाँ पर बचा a square b square cos का power four theta plus a का पावर फोर, यहाँ पर है sine square theta cos square theta, समझ रहे हैं, और प्लस में बी का power four sine square theta cos square theta, ठीक है। और फिर आपका है a square b square sine का पावर फोर थीटा माइनस, यहाँ माइनस है और इन सब से गुना करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, b का power four sine square theta cos square theta, समझे। अच्छा प्लस प्लस ए का power four sine square theta cos square theta minus two a square b square sine square theta plus into cos square theta. ये मैंने इससे इन सब में गुना कर दिया। अब देखिए अगले स्टेप में यहाँ है आपका a square b square cos का power four theta plus a का power four sine square theta cos square theta plus b का power four sine square theta cos square theta cos square theta plus a square b square sine sine का पावर फोर थीटा, यही ना है। अच्छा, अब इसमें साइन चेंज करते हैं तो माइनस बी का power four sine square theta cos square theta minus a का power four sine square theta cos square theta और ये minus minus plus two a square b square sine square theta cos square theta. तो देखो ना, ये वाला जो है इससे कट जाएगा और ये वाला जो है इससे कट जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद देखो ये जो टर्म्स बचे हैं इसमें से आप ए स्क्वायर बी स्क्वायर को कॉमन कर लोगे तो यहाँ बचेगा कॉस का power four theta plus sine का पावर फोर थीटा और प्लस में यहाँ आपका two sine square theta cos square theta, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर है ए स्क्वायर बी स्क्वायर, अब अंदर फॉर्मूले पे सेट करेंगे इसे कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर प्लस इसे साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर, तो a square plus b square और प्लस टू, इसे हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा इंटू में साइन स्क्वायर थीटा। तो ये फॉर्मूले पे सेट हो जा रहा है ना, ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे सेट हो रहा है। तो आपका एल एच एस में क्या था, एल एच एस में आपका था वो पहले मैं लिख लेता हूँ, पी क्यूब इंटू में था आपका डी स्क्वायर पी बाई में डी थीटा स्क्वायर और प्लस में पी, यही ना था आपका, यही था आपका, ऊपर मैं दिखा देता हूँ आपको, यही हमने छोड़ा था यहाँ पे, ठीक है। चलिए यही ना है, इसको मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अच्छा, यहाँ ए स्क्वायर बी स्क्वायर बचा और यहाँ ये आपका क्या हो जाएगा, cos square theta plus sine square theta का होल स्क्वायर, तो इसका वैल्यू वन ही ना होता है, ये मैंने फॉर्मूले पे सेट कर दिया, तो वन ही होता है। तो यहाँ पे पी क्यूब इंटू में डी स्क्वायर पी बाई में डी थीटा का square plus p equal to में हम लोग ए स्क्वायर बी स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि इसका वैल्यू वन होगा, वन का स्क्वायर वन ही आएगा और वन से इंटू होगा तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर ही आएगा। इसको डिवाइड में भेज दो तो d square p by d theta square plus p equal to में a square b square by में पी क्यूब। यही ना हमें प्रूव करना था, हमने प्रूव करके दिखा दिया। मैंने बोला था ना कि बहुत बड़ा क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं ट्वेंटी सेवन। यहाँ पे दिया हुआ है कि y equal to, देखिए यदि y equal to a e to the power m x plus b e to the power n x, तो दर्शाइए, हमें ये सिद्ध करके दिखाना है, ये साबित करना है। चलिए देखते हैं, दो बार डिफ्रेंशिएट करना होगा, पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं और देखते हैं क्या होता है विथ रिस्पेक्ट टू x। तो यहाँ से आपका d y by d x क्या आ जाएगा, तो a e to the power m x का e to the power m x होगा और एम एक्स का m ले लेंगे, प्लस यहाँ पे चलिए b e to the power n x का e to the power n x ही होगा, एन एक्स का यहाँ पर एन ले लेंगे, समझे ना बात को। अब इसके बाद देखो हम लोग इसे एक बार और डिफ्रेंशिएट करने वाले हैं, तो again differentiating with respect to x. तो यहाँ पे d square y by d x square क्या हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा आपका a m e to the power m x का e to the power m x, ये तो कांस्टेंट था ऐसे रखने दिया मैंने, और एम एक्स का एम हो जाएगा तो एम स्क्वायर कर देते हैं। बी एन ये कांस्टेंट है, e to the power n x का e to the power n x और एन एक्स का एन हो जाएगा तो एन स्क्वायर कर देते हैं, एन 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 स्क्वायर हो गया। चलिए दो काम कर सकते हैं, या तो हम लोग इसमें कुछ छेड़छाड़ करके हम लोग ये प्रूव करेंगे, या फिर इसका एल एच एस लेके मान को खाली रख देते हैं। तो एल एच एस लेकर मान को रखना बहुत सिंपल रहेगा क्योंकि हमें दर्शाना है। तो चलिए हम लोग इसका एल एच एस ले लेते हैं, एल एच एस लेते हैं। एल एच एस में है आपके पास d square y by में डी एक्स स्क्वायर माइनस का एम प्लस एन इंटू में d y by d x और प्लस में एम एन वाई। हमें प्रूव करना है इसका वैल्यू जीरो आएगा। चलिए देखते हैं, इसका वैल्यू ये रहा a m square e to the power m x plus b n square e to the power n x minus m plus n d y by d x का मान ये रहा a m e to the power m x plus b n e to the power b n e to the power n x plus m n और वाई का वैल्यू ऊपर हमारे क्वेश्चन में दिया था a e to the power m x और plus b e to the power n x। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो यहाँ पे इसे ऐसे ही लिख देंगे a m square e to the power m x plus b n square e to the power n x minus, यहाँ सब में मल्टीप्लाई करते हैं ध्यान रखना, और माइनस है तो इन सब का साइन भी बदलते जाएगा, समझे ना, प्लस था यहाँ पे। चलिए क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई होगा तो a m square e to the power m x minus b m n e to the power n x minus a m n e to the power m x और फिर आपका हो जाएगा minus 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 b n square e to the power n x plus, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो a m n e to the power m x plus b m n e to the power n x। तो देखिए सारे कट जाएंगे, ये वाला यहाँ पे किससे कट जाएगा, ये रहा ना, ये वाला कहाँ रहे, इससे कट जाएगा, ये वाला इससे कट जाएगा, ये वाला इससे कट जाएगा। हमें जीरो ही ना प्रूव करके दिखाना था, हमें दिखा दिया। तो यही दो क्वेश्चन बचे थे इस एक्सरसाइज में, मैंने दोनों क्वेश्चन बता दिया आपको। हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका भारती भवन रविकांत सर, भारती भवन रविकांत सर।
रविकांत सर और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर देंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in, Ravikant sir dot in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पी डी एफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे। Thanks for watching the video.